जब निए पर सी कितने हैं दो मुलंद जुत आफमांडे West स्थैंद्व करिए म में आशी श्राइब लेकिंगे है मेथे इस वीदियो में बाता है जिग जे संद talked क्या हुते हैं उन में क्या साइस्द बहुत ऐस निफीड़़् जितने हैं is i-dou phones आपके सारे doubts clear हो जाएंगे तो आड़े friends let's crack it out तो friends अकसर interviews में question पूछा जाता कि what is the difference between jigs and fixtures jigs and fixtures के difference की बात करने से पहले हम बात कर लेते हैं jigs के बारे में और fixtures के बारे में individually कि जिग क्या होता है noises जिग हमारे एक ऐसा टूल होता है rasa device होता है जो कि हमारे work लगे विए उसके उपर लोकिटिंग पिंस होंगी होंगी यहां फिर रेस्टिंग पैड्स होंगे अगल बढ़ उसके इस स्टरप लगय होंगी जिस पर हमारी जू जोब है हमारा वर्कौ round करेगा और उसके उपर एक प्लेट लगे होंगी जिसे हम हमारे jig की life increase हो जाएगी इस सब के बाद उसमें लगी होगी clamp जो हमारी clamp है वो plunger type की भी हो सकती है या फिर screw thread type की भी हो सकती है जो की rigidly हमारी component को hold करेगी तो jigs को हम different operations के लिए use करते हैं जैसे कि हमारा drilling हो गया boring हो गया reaming हो गया tapping हो गया तो यह तो हो गया हमारा jig इसके बाद बात करते हैं fixture की तो जो fixture होता है वो भी हमारे work piece को hold करता है उसे position करता है बट जो उसमें tool चलता है मशीनिंग के दोरान वो उस tool को guide नहीं करता है मतलब कि वो ऊपर से open होता है तो वो होता हमारा तो यह तो हो गया हमारा Jig और Fiction की definition अब हम बात कर लेते हैं इनके differences के बारे में तो सबसे पहला और सबसे बड़ा difference यही है Jigs और Fiction में कि जो हमारा Jig होता है वो हमारे workpiece को hold करता है उसे position करता है और उस पर tool चलता है वो हमारे machine की work table पर मतलब कि जो हमारी drill हो गया जो drill की table होगी उस पर fix नहीं होता है वो movable होता है और जो हमारा fixture होता है वो हमारी machine में bolted होता है मतलब कि वो fix होता है rigidly एक ही position पर जैसे कि हमारे CNC VMC machines में fixtures लगे होते हैं और जो programming के according tools आते हो और वो उसमें holes और other operation वो करके चले जाते हैं तो इसी तरह से third difference यह होता है कि जो हमारे jigs होते हैं वो light work के लिए use किये जाते हैं और जो हमारे fixture होते हैं वो heavy work के लिए use किये जाते हैं जैसे कि drilling, boring, tapping के साथ साथ हो गया जैसे milling करनी है face milling करनी है side milling करनी है जो भी हमारे heavy operations हो गए तो friends, jigs and fixture के difference के बाद सवाल यह आता है कि जो हमारे jigs and fixture है उनकी need क्या है क्या जरूरत है उनकी तो जैसे कि हमारे simple jobs हैं कोई cylindrical job है circular job है उसे हम simply lat machine के chuck में hold कर लेते हैं single point tool से उस पर taper turning, step turning, जो भी हमें करनी है threading वो easily कर लेते हैं पर हमें कोई miscellaneous job बनानी है हमारी job जो है उसके different different axis पर हमें operation करने है तो उसके लिए special type के jigs and fixtures को design करना होता है और उनसे हमें क्या फाइदर मिलता है जैसे कि हमारे work piece में different different operation करने है यूज करते हैं जिसे कि हम specially design करते है product के according उसके बाद jigs और fixture का यूज करने से हमें repeatability मिलती है accuracy मिलती है और interchangeability मिलती है कि मतलब जो हमारा product बन रहा है वह accurate बनता है और identical बनता है और हमारी productivity grow करती है और इसी के साथ हम jigs को inspection के लिए भी यूज कर सकते हैं जिसे कि हम spacer inspection jig बोलते हैं जैसे हमने कोई अपना component बनाया किसी भी fixture पर और हम उसे check करना चाहते है कि उसकी profile कितनी सही आ रही है उस पर जो holes हो रहे है उस पर जो operations हो वो कितने ठीक हो है कितने accurate हो है उन्हें चेक करने कि लिए हम अपने part को jig में लगाएंगे hold करेंगे उसे और pills डालके देख लेंगे plug gases डालके देख लेंगे वो सही बनाया नहीं तो friends यह हो कि हमारा jig और fixture की भाई जिग क्या होता है, fixture क्या होता है, क्या difference होते है, क्यों यूज के जाता है, उनके क्या फाइदे होते हैं तो I hope इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे doubts clear होगे होंगे, jigs और fixture को लेके तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो प्लीस इस वीडियो को like जरू करें और मुझे कुछ पूछना चाते हैं, तो please मुझे comment करें इस वीडियो को जरू करें और ऐसी informative वीडियो देखने के लिए प्लीस मेरी चैनल को subscribe करें और चैनल को subscribe करने मुझा बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी चैनल की updates आपको मिल जाएं, तो friends मिलते है नेक्स